हाई गाईज वेलकुम तो सेडियो में इस कीतन का फोबिया जिन जिन बच्चों के उन बच्चों के लिए ये वीडियो बहुत साथ इंपोरेंट है गाईज मैं आपको एक ऐसे सेग्मेंट के बार में बात बताने वाला हूँ जो 27% आता है आपके cat में on an average रहीट आप अगर अगर आप देखोगे 2009 से लेके अगर मैं 2020 के बार में बात करूँ तो round about 12 साल का analysis मैंने आपको यहाँ पे दिया है गाईज यह वो topics है जो कम से कम 15% आये है हां कम से कम 15% आये है अगर मैं बात करूँ 2009 के बार में और अगर मैं 2020 के बार में बात करूँ यह 31% आया था मतलब अ अगर आप लोग ये topics अच्छे खासे से कर लेते हो, there is a 100% guarantee के 2021 की cat में आपको ये topic short shot दिखने वाले है, कम से कम 25% और maximum अगर आप दिखोगे तो 30 से लेके 35% तक आपको ये topic short shot दिखने वाले है, तो मैं always कहता हूँ, आपको cat के preparation हो, तो बहुत ज़ादा focus हो ली चाहिए, अब हर एक चीज़ तो नहीं कर सकते, अगर आपको quants का phobia है, आप तो आप definitely नहीं कर सकते, अगर आप quants में pro हो, definitely आप कर सकते हो, बड़ यार एक बात बताओ, अगर आप pro भी होना, तो भी आपका भी ही category होता है, कि यार ये topic मेरे लिए easy है, ये topic मेरे लिए medium है, और ये topic मेरे लिए tough है, so guys, ये categorization always and always होता है, right, so understand this, ये उस segment के बारे में मैं बात करूँगा, मैं before even I tell you this segment, आप बस यहाँ पर अपना benefit देखो, कि अगर कोई बंदा, ये segment ठीट ठाक से कर लेता है, तो short shot उसके question लगने ही लगने है, as far as your cat is concerned, अब एक चोड़ा सा analysis किया जाए, जहां तक ये सवाल है, कि ठीक है, इसके अगर हमने देखिए, इसके जो questions आते हैं, वो अच्छे कासे आते हैं, अगर आप देखोंगे 31%, right, 26 में से 8 question अगर कोई कर लेता, 26 में से 8 question अगर कोई कर लेता, cat 2020 में, वो बंदा, short shot 85 percentile plus हो जाता, short shot 85 percentile plus हो जाता, अगर मैं इसको थोड़ा और लेके चलू, right, जितने भी 5 segment हैं, आपकी, जितने भी 5 segment है, cons की, cat के, अगर भाई आपने अगले 5 से 6 मेरे में, सिर्फ और सिर्फ इसी की उपर काम लिया, और अगर आपने इसका easy, medium और tough level, जो situation में कहा जाता है, basic, advance and challenger, अगर आपने ये level कर लिये, सवाले नहीं पैदा होता कि आप एक भी question चोड़ो, सी, यहाँ पी आपको वो बात देखनी कि जहाँ पे मैं कहता हूँ, आपको focus study करनी है, अगर आप टाइर हो, अगर आप ज़्यादा pro नहीं हो, newbie हो, अगर quants से डर लगता है, ये से ही आपको पढ़ाय करनी है, और ये बहुत important, even toppers जहाँ पे हम बात करते हैं, even toppers क्या करते हैं, पहले toppers वो चीज़े कर लेते हैं, जिसमें उनकी accuracy close to 100% हो, आख बंग करके, तो वहाँ पे वो लोग थोड़ा सा utilization करके, accuracy increase करके, फिर उनका score आगे बढ़ते जाता है, अगर आप देखोंगे, हर साल, हर साल, ये एक segment में तुमारा cutoff, हाँ, तुमारा cutoff clear करके दिया है, पुरे के पुरे IMs के लिए, देख भाई, 70% sectional cutoff है quants का IMs के लिए, बाकि सब IMs के लिए, ये कम से कम 80 से लेकिए 85% के range में आता है, और ये एक segment है, जो आपका पूरा का पूरा cutoff clear कर सकती है, अगर आप quants में weak है तु, and that is the reason I want you to focus a lot on this segment, अब ये segment की कुछ अगर हम advantages बताए, तो यार इसमें simple सी बात है, ये engineering के भी काम आता है, और non-engineers के भी काम आता है, मेरे पस mixed feedback है, अब हम बात करेंगे इस segment के बारे में, कि ये segment क्या है, जो इतना जादा quantity में आता है, इसके बारे में अगर हम बात करेंगे, so this is none other than algebra, right, अगर आप algebra के बारे में बात करेंगे, ये algebra short, short है, मेरा जो AAG का funda है, right, मेरा जो AAG का funda है, जो strategies यार मैं आपको बताता हूँ, वह ऐसे ही नहीं बताता हूँ, वो always work होता है, आप देख लो 2009 से लिकिए 2020 तक, algebra ने कभी भी अपने को disappoint नहीं करा है, algebra has always been there, rather, अगर मैं कहूँ, हाँ, अगर मैं कहूँ, 2015 में, यार, I.M. अमदबाद में paper बनाया था, तो अगर आप देखोगे, I.M. अमदबाद में 41% का weightage दिया था, algebra के लिए, तो, उस लुसारा गर हम देखेंगे, अगर 2021 में, we can say that, कि definitely, यह 41% ना हो, फिर भी, यह कम से कम 25 से लेके 30% की range में होने ही वाला है, there is no doubt about it, so guys, मैं यहाँ पर आपको पूरा का पूरा paper बता रहा हूँ, actually, अगर आप ऐसे पढ़ाए करोगे, तो आपका फाइदा होगा, और यह percentage इससे कम नहीं आने वाले है, अब algebra में आता क्या ह जाँगा, which is nothing but most important topics, right, इसमें थोणा सा time लगेगा, but मैं आपको eventually बता दे जाँगा, कि इसमें most important topics क्या है, see, you start with linear equation, you go ahead with quadratic, then you go ahead with inequalities, search and indices, logarithm, set theory, function, graph, तेरा segment है, और इसी वराकार सिर्टू से में हम बढ़ाते है, अगर आप देखो गे, मैं आल्वेस कहता हूँ, मैंने important नहीं है, पढ़ाई detailed manner में करना बहुत जादा ज़रूरी है, अगर बेटा आपको cat में success चाहिए, समझा, तो आपकी पढ़ाई बहुत detailed में होना चाहिए, जब भी हम हमारा कोई भी अगर हम chapter चालो करते है, जैसे हमने अभी linear equation चालो करा है, आप जार जैको linear equation कैसे पढ़ा मिलेगा, I can guarantee on that, so you start with arithmetic operation, number of solution, equations with one variable, equations with two variable, you go step by step, right, you go step by step, और guys, यह जितना भी चिट्टा यहाँ पे आपको दिख रहा है रहा, यह जितना भी आप यहाँ पे देख रहा होना, let me tell you, यह पूरा का पूरा, सिर्फ और सिर्फ हमारा basic level है, यह हमारा basic level है, इसमें advance आएगा, और इसमें challenger level भी आएगा, you can understand के एक segment जो इतना ही important है, which is nothing but algebra, हम कितना detailed manner में करते हैं, और यह आपको भी इतना ही detailed manner में करना है, फिर उसके बाद हम questions लेते हैं, फिर उसके बाद हम doubts करते है, quadratic equation, linear equation important है, अगर हम थोड़ा आगे चलेंगे, अब यहाँ पे देखों कि यह binomial theorem, यह आता है, binomial theorem is also important, बहुत सारे बच्चे कहतें कि यह binomial theorem नहीं आएगा cat में, बट यह आता है, and you know what, यहाँ पी एक difference आता है, difference कि इसमें आता है, एक वो बच्चा जो अच्छे marks लेके आता है, सिर्फ और सिर्फ algebra करके, because उसने पूरा का पूरा algebra करा है, उसने पूरा algebra अगर आप देखो कि थोड़ा नीचे जाओगे, तो हर एक चीज का हुआ ही फंड़ा है, basic introduction होगा, यह questions होगे, यह cat level के questions होगे, जो भी question हम करेंगे, यह straightforward cat level के questions हम करेंगे, और यहाँ भी हमने mention भी करा है, कि हम cat level के questions करेंगे, set theory, short shot one question, functions and graph, short shot one से लेके two questions, यह question बनने ही आप यहाँ पर देखो ना, 13 categories है, पूरे के पूरे algebra की 13 categories है, और अगर आप देखो के कम से कम 12, 13, 14 questions तो यहाँ से बनते ही बनते है, तो कभी कबार यह भी हो सकता है, चलो, मानलो, linear में से कोई question नी आया, but certain certain indices, short shot, logarithm one question, short shot, there is no doubt about it, हमने एक demo session करा है, end मेरा वीडियो के मैं उसकी link दे दूँगा, आप वो demo session जाके दिखना, तुम्हारा log, short a day for your life, आपको कभी दिखर देऊगे, so guys, अगर आप इतना करोगे, this is what I am doing in my new batch, this is what I am doing in my new batch, let me tell you something more about C to C, अगर आप यहाँ पे देखोगे, हमने already algebra करा था, अगर आप देखोगे, हमने 13 sessions यहाँ पे लग करते हैं guys, हम basically concepts repeat करेंगे, but उसकी handout बदरा जो भी है न, वो सब की सब handout नहीं आने वाली है, तो अगर आप यहाँ पे नया batch join करना चाहते हो, right, if you wanna join new batch from this Saturday, you can very well join from Saturday, यह जो भी lectures है, यह आपके पास recorded है, यह आप खुद से कर सकते हो, step by step कर सकते हो, and guys हमारी videos देखो, यह 2 गंटा, minimum 2 गंटा है, देड़ गंटे का आपको एक बिने दिखेगा, 1 hour 45 minutes के ऊपर ही आपको सब वीडियो मेरे दिखेंगे, तो एक गंटा, 45 minutes, we don't do that, अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा देखोगे, यहाँ हमारा second level algebra, right, which is conducted by वैब उसर, यहाँ पे भी हमने algebra वापस पूर करना है, नए questions के साथ, नए level of difficulty के साथ, so guys, if you wanna join us, you can join us, but understand this, यह पढ़ाई का एक तरीका होता है, आपको पढ़ाई ऐसे करनी है, अगर आप इतना detailed manner में पढ़ाई करोगे, अगर आप basics में करोगे, मैं always कहता हूँ, आप कोई भी quants का topic उठाओ, आप कोई भी quants का topic उठा हमने सिर्फ algebra का basic लगाया, फिर हम करेंगे algebra का advanced level, अब advanced level में थोड़ा सा आपको पंगा होगा, बड़ अगर आपका basic अच्छा होगा, advanced आपको निकल जाएगा, फिर advanced के बाद हम करेंगे challenger level, जो बोथ high funda होता है, तो अगर आपने basic भी कर लिया, you will be able to knock off 70% of algebra, for sure, जो advanced level and challenger level जो होता है, जो में basically कहता हूँ, जिसी किसी को 99.50 plus चलना है, आपके लिए challenger level is the most important level, so guys, this is it from my side, the details will be given in the description, if you wanna join us, you can get in touch with us, but पढ़ा ही ऐसे करो, detailed manner में करो, और repetitively करो ता कि आपके वो दिमाप में बैठे, आपके जहन में बैठे, so guys, last but not the least, algebra is gonna be a make or break in CAT 2021, it's gonna be a short short thing, जो आपको दिखने वाली ये paper में, निगलेक्ट मत करना, you have 5 months in your hand, 5 मेने में क्या आपे 13 topics ने उड़ा सकते हो, आदा से, you can do it much better, right, so guys, wish you all the very best, if you wanna join us, do call us on the number given below, wish you all the best, do well, bye-bye.